नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। तो आज हम बातें करते हैं कि अभी कौन-कौन सी सब्जियाँ मेरे गार्डन में लग रही हैं, कुछ उनके उन सब्जियों के बारे में महत्वपूर्ण टिप्स और अभी क्या-क्या आप लगा सकते हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं बताऊंगी कि मैं किस तरह से multi cropping करती हूँ, उसके फ़ायदे क्या हैं। अभी तो आप धनिया देखिए कितना हेल्दी है। और धनिया उगाने के लिए कुछ खास टिप्स में है। सबसे पहले टिप्स है सही सही टेम्परेचर। जब थोड़ी ठंडक पड़ने लगे तब धनिया, पालक, मेथी बोएंगे। पालक तो गर्मी में भी हो जाती है, लेकिन मेथी और धनिया लाइन से लाइन की दूरी बनाएं, सही चार से पाँच इंच की दूरी। मिट्टी अच्छी खाद युक्त बनाएं, थर्टी से फोर्टी परसेंट और फिफ्टी परसेंट तक खाद डाल सकते हैं। और ये मेथी ये हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है। अब ये फूल रही है, जब फूल गई मतलब ये कुछ दिन बाद कड़क हो जाएगी, इसे तोड़ ही लेना चाहिए। पर अभी दूसरी सब्जियां भी निकल रही तो मैं तोड़ नहीं पाई, जल्दी ही मैं ख़त्म करती हूँ। और ये एक ड्रम में लगी है अरबी, ये मुझे एक मराठी फैमिली से मिली थी और इसकी अरबी नहीं खाते हम, इसके पत्ते खाते हैं, उनकी सब्जी बनती है और महाराष्ट्र में से बर्मा राकस भी बोलते हैं। इसके देखिए नए पत्ते तो बिल्कुल पर्पल होते हैं और डंडियाँ तो परमानेंट पर्पल होती हैं। इसे बनाने में खुजली नहीं चलती गले में। और ये लगी है लॉन्ग बीन, ये मैंने बस ट्रायल लिया है कि मैं लगा के देखती हूँ। वैसे मेरी अभी तक लॉन्ग बीन बरसात में लगाई थी, इस बार ठंड में उगा कर देख रही हूँ, सक्सेस हो गई तो मेरे पास अपना अनुभव होगा। और ये टमाटर अब तैयार है स्टिकिंग के लिए, स्टिकिंग और इसमें धागा बंधेगा। और पालक फिर हार्वेस्टिंग के लिए तैयार है। आपने अभी तक नहीं लगाई तो आप टमाटर, मिर्च, पालक, धनिया, मेथी अभी सब बो सकते हैं। बहुत सही समय चल रहा है, आप बिल्कुल बो सकते हैं। और धनिया और मेथी इस समय आप बोएंगे तो गारंटीड अच्छा होगा। मेथी जो गल के ख़राब हो जाती है वो नहीं होगी, क्योंकि वातावरण में थोड़ी सी ठंडक है जो कि मेथी को चाहिए होती है। पालक के पत्ते बड़े क्यों हो जाते हैं? मैंने इससे पहले मेरे ही एक ग्रीन टब को शेयर किया था, उसके पत्ते छोटे थे तो वो बहुत घनी पड़ गई थी। ये मैंने दूर दूर बोई, जब अंकुरित हुई थी तब लग रहा था अरे बाप रे बहुत कम अंकुरित हुई है, लेकिन जब ये बड़े बड़े पत्ते हुए तो पूरा टब भर गया। तो अच्छा बड़ा पत्ता चाहिए तो दूर दूर बुआई करें और हाँ मिट्टी बहुत अच्छी बनाएं। ये multi cropping है, देखिए आप, लाल भाजी, हरी भाजी और मूली के भी एक दो दाने। कुछ समय बाद मूली उखड़ जाएगी और फिर भाजी के लिए पर्याप्त जगह होगी।
ये टमाटर के बीच में लौकी के कुछ बीज डाले हैं मैंने और तैयारी हो चल रही है। मैं बस प्रयोग करती रहती हूँ, हर सीज़न में एक पौधा लगा के देख लेती हूँ, हो गया तो मेरे पास अपना अनुभव होता है कि देखिए इस सीज़न में भी लगाया जा सकता है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं। ये multi cropping का एक उदाहरण, एक टब में देखिए लहसुन है और ये मैंने बैंगन की पौध भी डाल दी थी इसी इसी में एक कोने में, बस एक कली बैंगन सुखा के रखती हूँ मैं, वो डाल दिया था और ये बैंगन के नई पौध उगाई है, इसे मैं फिर से लगा दूँगी। और साथ ही पत्ता गोभी लगा है इसमें, लहसुन, पत्ता गोभी और ये एक मरुआ दोना का। तो लहसुन लगाने से बायो कुछ रोग नहीं लगते हैं, मच्छर वगैरह भी या कीट पतंगे नहीं आते हैं, लहसुन प्याज की खुशबू पसंद नहीं होती। और हाँ, इस टब में लगा है देखिए ये पोई की भाजी, लाल वाली हरी वाली दोनों लगी है, और एक गेंदे का पेड़। तो कितनी सारी बायोडाइवर्सिटी हो गई, जैव विविधता हो गई। जैव विविधता रोगों से बचाती है, इसलिए ये आप करें। ज़रूरी नहीं कि एक टब में ही लगाएं, आप टब आसपास भी लगाएंगे तो भी वो जैव विविधता की श्रेणी में आती है। और देखिए आप दूसरे कोने में फिर ये देखिए मिर्च लग रही है, बैंगन लग रही है, और ये भी बहुत छोटी है। आप अभी अभी भी समय है मिर्च बैंगन लगा सकते हैं, और मिर्च बैंगन तो आप साल भर लगा सकते हैं, छोड़कर भीषण गर्मी और भीषण ठंड। इस कोने में देखिए अदरक हल्दी लगा है जो अब पीला पड़ रहा है, और ये जो कपड़े से ढके हैं ये भी कुछ कुछ बीज बुआई हो गई है, यानी कि धनिया बोया है और एक टब में। और ये टमाटर और फिर फूल गोभी, गेंदे के पेड़, अदरक के पेड़, ये मेडिसिनल प्लांट हैं, हल्दी, ये जैव विविधता क्रिएट की है मैंने। लेकिन ये multi cropping नहीं है। multi cropping मैं अभी और वीडियो के अंत में दिखाऊंगी, जो थोड़ा स्मार्ट आइडिया लेकर आप एक ही टब में कई चीज़ें उगा सकते हैं। हल्दी जो है ना अब बस जनवरी तक निकल आएगी, मतलब हल्दी और अदरक ये आठ से नौ महीने की फसल होती है, आठ महीना तो लगता ही लगता है। हम सोचें कि जल्दी हो जाए तो नहीं होती। तो आपके पास खूब सारे गमले हों और आप गमले एंगेज करके छोड़ना चाहते हैं तो ही हल्दी अदरक लगाएं। बाकी ये सब्जियां तीन तीन महीने में सब खाली हो जाते हैं हमारे गमले, तो हमारे लिए बहुत आसान होता है, एक सब्जी लगाई फिर दूसरी लगा ली। और ये पालक देखिए, पालक, टमाटर, मेथी का एक कोना बचा है, और ये धनिया। धनिया भाजियाँ बनाने के लिए जो सब्जी, जो मिट्टी बनाएं उस मिट्टी में आप 50% तक खाद मिला सकते हैं। ये है देखिए, एक टब में कई सब्जियाँ लेना। मैंने मूली के बीज डाले थे, अब ये मूली हार्वेस्ट के लिए तैयार है। पहले हम मूली के पत्ते खाएँगे, एक सब्जी हो गई। फिर मूली की, अच्छा किसी ने प्रश्न किया था कि मूली के पत्ते तोड़ लिए जाएँ तो रूट पे असर तो नहीं पड़ता? नहीं जी, बिल्कुल नहीं पड़ता। मैं इसमें यही करूँगी क्योंकि गोभी की भी पौधे हैं, गोभी के भी बड़े बड़े पत्ते हैं, मूली के भी, तो मैं सबसे पहले पत्ते पत्ते तोड़ के एक दिन भाजी बना लूँगी, तो मूली के लिए हवा का आदान प्रदान होने लगेगा। फिर मैं ये मूलियाँ उखाड़ लूँगी तो पूरी जगह इन गोभियों को मिल जाएगी। ये मल्टी क्रॉप है। अगर मैं इसमें ये दो गोभी तीन गोभी लगाएँ लगा के छोड़ देती तो ये मूलियाँ मुझे नहीं मिल रही थी। थोड़ा स्मार्ट तरीके से आप ये मूलियों को ऐसे किसी भी किनारे पे ले सकते हैं, बहुत आराम से ये मिल जाती हैं। और टमाटर भी लगा इसमें, एक ये एक ही टब में है, टमाटर थोड़ा ऊपर चला जाएगा कि स्टिक लगा देंगी। हालांकि टमाटर मैंने लगाया नहीं, ये अपने आप उगा और हमने उखाड़ा नहीं। हमारे यहाँ क्या है कि वो जो छोटे टमाटर हैं ना, चेरी टमाटर, उसके बीज मिट्टी में रहते हैं तो वो बहुत दिन तक रहता है। और अभी मैंने टमाटर में स्टिकिंग की बात की थी, तो भाई टमाटर की केयर की बात यह कि टमाटर में रोग न लगे, इसके लिए एक तो बहुत पानी नहीं दें, फुल सनलाइट आए, और इसमें कभी-कभी आप जो लस्सी होती है ना, खट्टा छाछ, उसको तांबे के बर्तन में रखें। अगर आप गार्डन तो ये बना के रखें। आज मैं बता रही हूँ, आज रोग है, आप आठ दिन के लिए गलाएंगे तो बात नहीं बनेगी। आप दस पंद्रह दिन के लिए एक बड़े मटके में या स्टील के टब में किसी में मट्ठा रखें, उसमें एक लोटा तांबे का डाल के रखें, दस पंद्रह दिन रखा रहेगा, उसे फिर कपड़े से छान लें और कांच की बोतल में भर के रख लें। वो आपका फंगीसाइड बन गया। वो टमाटर पे मिर्च पे आप छिड़केंगे तो मरोड़िया रोग नहीं लगेगा, उससे आराम रहेगा। एक बार ज़्यादा लग गया तो टमाटर उखाड़ने पड़ेंगे, क्योंकि ये वायरस होता है और एक से दूसरे में फैलता है। टमाटर में स्टिकिंग क्यों करना चाहिए? स्टिक करके एक धागा ऊपर तक बांधा जाता है, इससे टमाटर नीचे लौटता नहीं है, और जब वो ऊपर को चढ़ेगा, उसको सहारा मिल जाएगा, तो उसके जो फल हैं वो मिट्टी से टच नहीं होंगे। तो जब टमाटर की खेती करते हैं तो ये हमें ज़रूर ध्यान रखना चाहिए मौसम का, ऋतु का। तो मैं आपको हर पौधे की आप एक चक्र बनाएं और आपको पता हो कि इसका बीज कब डलता है, और वो बीज एक डेट नहीं होती, महीना होता है, एक एक डेढ़ महीना या दो महीने तक। जैसे हम अक्टूबर से बुआई करते हैं, नवंबर तक, और आधे अक्टूबर से फिर आधे नवंबर तक, मतलब दो महीने के आसपास हम बुआई करते हैं। ऐसे ही बरसात में होता है। तो टमाटर हो, मिर्च हो या बैंगन हो, कुछ भी, कुछ एक्स्ट्रा नहीं होता, कुछ बहुत ऐसे चमत्कार जैसा कुछ विशेष नहीं होता। बिल्कुल एक जैसी मिट्टी बनाती हूँ, बस भाजियों की मिट्टी में थोड़ा सा ऊपर से स्पेशल खाद मिला देती हूँ। जैसे जब टब भर रहे हैं और हम बुआई कर रहे हैं तो हमने क्या किया, बुआई के पहले मैंने एक इंच लेयर खाद की मिलाई, फिर खुरपी से मैंने गुड़ाई कर दी और फिर बीज डाला, फिर जो मिट्टी ढकी उस बीज के ऊपर उसमें और खाद मिला दी, तो ऊपर की दो इंच ढाई इंच जो मोटी लेयर बनी उसमें एक्स्ट्रा खाद ले लिया। बाकी नीचे की मिट्टी वही पुरानी है।
तो छोटी छोटी ट्रिक्स हैं, जब भी आप भाजी बोएं या कोई भी पौधा बोएं, ऊपर की लेयर में थोड़ा खाद बढ़ा दें। उससे फ़ायदा क्या होता है कि जब बीज अंकुरित होता है, अंकुरित होते ही उसको अच्छी मिट्टी मिलती है। और नीचे की भी मिट्टी मेरी ख़राब नहीं है, मेरी नीचे की मिट्टी भी बहुत अच्छी है, लेकिन जो ये एक्स्ट्रा खुराक दे रही हूँ वो उसमें नहीं है। और एक चीज़ मैंने अपने अनुभव से जो की है, एक फसल होने के बाद मैंने इस बार पूरे टब पलट दिए थे, पूरी मिट्टी पलट दी तो उसको खुली हवा लग गई, उसको थोड़ा ड्राई किया, फिर उसमें थोड़ा धान की भूसी मिलाई, कूड़ा कचरा मिला, फिर से रीफिल किया, तो नीचे तक ड्रम पोला था। पोला होने का मतलब है कि नीचे तक ऑक्सीजन का प्रवेश आराम से होता है। मैंने टब में भरी भराई मिट्टी को गुड़ाई नहीं की, बस मैं ऐसे ऐसे प्रयोग करती हूँ। और प्रयोग से मैंने जाना कि अगर मैं टब पूरा पलट दूँ, मिट्टी को फिर से उलट पुलट करके, हवा धूप दिखा के, रोग मुक्त करके, फिर से थोड़ी नीम की खली मिला के, फिर से थोड़ा वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद मिला के, बाकी मैंने इनमें किसी में भी बोन मील नहीं डाला। बड़ा मैं यूट्यूब पर देखती हूँ बोन मील बोन मील, मैंने किसी में बोन मील नहीं डाला। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।